नगरपरशी गुमार्मी के अध्यक्षपत पर आखिरकार भाजवा का कबजा होई गया है राकेश चोपड के सिर्फ सजा है नगरपरशी अध्यक्षपत का ताज गुमार्मी नगरपरशी का अध्यक्षपत का ताज राकेश चोपड के सिर्फ पर सजा है अदेक्षपत के लिए चली रही किशितानी को अबिराम लग गया है S.D.M. के द्वरा दी गई तारीक वो समय पर सिर्फ राकेश चोपडगा के द्वरा ही अदेक्षपत पर नमांकन पत्र दाखिल किया गया नमंकन पत्र दाखिल के लिए समय साड़े दस बज़े एस्टिम के दोरा निधारित किया गया था पर दूसरा किसी के दोरा भी अध्यक्षपद के लिए नमंकन पत्र दाखिल नहीं होने से गियारा बज़े तक राकेश कुमार चोपड़ा को अध्यक्ष गोशित किया गया है प्रश्ट पर द्यक्ष के चुनाव के लिए जो अधाराव तरीक को दिनाव प्रैक किया गया था वैटक के लिए उसमें धारिक को रण पूरा ना होने के कारण उनिस तरीक को पूरा वैटक का समय में धारिक लिया था और आज वैटक में जो एक पिवल चार ही सदस्य मौद होया और नमीनेशन के लिए जो समय दिया था उस तराण पिवल श्री राकेश कुमार जोपरा जी ने अपना नामाकल पत्तर धक्षपार के लिए प्रस्तुत किया इसके अरबा कोई और नामाकल पत्तर प्रस्तुत चोपरा को तीन भाच्वा समर्शित पारशों के साथ उपाद्यक्षपो कांगर्स के नेतरी रीता सहगल का समर्शन मीला है जिसके चलते राकेश चोपरा अद्यक्षपत्रप काबीच हो गये हैं उन्होंने कहा कि बै नगरपर्शित के सभी लोगों का धन्यवाद करते हैं उन्होंने जोने जिम्मेवारी सौंपी है उस पर बै खराउतने का प्रयास करेंगे और परदेश बू केंदर में भाजवा की सरकार है इसलिए नगरपर्शित के पासिंदों की समस्यां को हल करने के लिए पूरी कोशिच करेंगे मैं नगरपर्षद के समस्त पासलों का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने मुझे जिम्बारी सौपी है और जो नगरपर्षद सबंतित जो भी समस्ते हैं उनके बारे में भरिवांती में परशित हूं और चिंतित भी हूं कि पिछले साथे ती नाली है उसमें हम पूरे नहीं उत्रे हैं मेरा यह प्रयास रहेगा कि मैं सबको सारे हमारे जमस्त इतने पार्षद हैं उन सबको साथ लेकर के सबसे बड़ा हमारे लिए प्लस है वो यह है कि हमारे बधायक लोगप्रिय बधायक सी राजिंदर गरग जी भी हमारे साथ हैं और सरकार भी हमाचर परदेश के अंदर और केंदर के अंदर हमारी है हम मिलकर के जो है जो उसमें पूरा प्रयास नगर परशिद के उठान के लिए करेंगे